दोस्तों पार्ट टू में मेक ऑस्कर को घर से चले जाने के लिए कहता है, तभी उनको एक बच्चे का साउंड सुनाई देता है, जिसे देखने के लिए मीक और ऑस्कर घर से बाहर आता है। उनको बाहर एक बेबी पांडा दिखाई देता है। ऑस्कर बेबी पांडे का टोकरी में से एक टोकन उठाता है और उसको पढ़ता है और मिक से कहता है, तुमने इसको क्यों मंगाया है? मिक कहता है, मैंने इसको नहीं मंगाया है। और तभी बच्चा रोने लगता है। मिक ऑस्कर से कहता है, तुम कुछ भी कर कर इस बच्चे को चुप कराओ, मैं इस बच्चे को रोता हुआ नहीं देख सकता। तभी ऑस्कर कहता है, शायद बच्चे को भूख लगा होगा और कुछ खिलाना पड़ेगा। तभी ऑस्कर एक नारियल पेड़ से नारियल तोड़कर नारियल का पानी बच्चे को पिलाता है और फिर ऑस्कर मिक से कहता है, तुम इस बच्चे को रख सकते हो। मिक गुस्सा होकर कहता है, मैं इस बच्चे को उसका मम्मी पापा को देख के आऊंगा क्योंकि मुझे मेरा डेली लाइफ को जीना है और इसका साथ रहकर मैं ये सब कुछ नहीं कर सकता। ऑस्कर मिक से कहता है, हम दोनों मिलकर इसको छोड़ने जाएंगे, लेकिन मिक मना कर देता है और घर के अंदर चला जाता है। और मिक अंदर से एक मैप लेकर आता है। मैप में देखता है पांडा का घर पास वाला जंगल में है, लेकिन ये बहुत बड़ा सफर होगा, मगर मैं इसको पानी का रास्ता लेकर जाऊँ तो बहुत आसान होगा। और उसे अपने बोट में छोड़ने के लिए लेकर जाता है। तभी ऑस्कर आता है और जाने के लिए बहुत रिक्वेस्ट करता है, लेकिन मिक मना कर देता है और ऑस्कर बोट के नीचे लटकता हुआ मिक के साथ जा रहा होता है और एक बांस का सहायता से ऑस्कर सांस ले रहा होता है। तभी मिक बोट में एक बांस को देखता है, इसीलिए मिक उस बांस को खींचकर बाहर निकलने का कोशिश करता है और यह नहीं कर पा रहा होता है, इसीलिए मिक बांस में फू मारता है, जिस वजह से ऑस्कर का पेट फूल जाता है और वो पानी से बाहर आ जाता है और वो बोट में आकर गिरता है। मिक ऑस्कर को देख के बहुत गुस्सा होता है और उसको उधर से चले जाने के लिए कहता है। ऑस्कर उधर से चले जा रहा होता है, तभी बेबी पांडा रोने लगता है। मिक उसको देखकर परेशान होने लगता है, मगर ऑस्कर रोना चुप करा दिया था। मिक ये सब देखकर ऑस्कर को अपने साथ चलने के लिए कहता है और मिक ऑस्कर से कहता है, बोट को तुम चलाओगे, मैं अभी सोने के लिए जा रहा हूँ और देखना बच्चा ना रोए। और वो सोने के लिए चला जाता है। तभी ऑस्कर के पास एक डुक नाम का एक पंछी आता है। उसकी आवाज सुनकर मिक बाहर आता है और उसको चले जाने के लिए कहता है, लेकिन पंछी कहता है, मैं तो चाय पीने के लिए आया था। मिक कहता है, आज हम किसी को चाय नहीं पिलाएंगे तो तुम जा सकते हो। और तभी बेबी पांडा रोने लगता है। ऑस्कर चुप कराने का कोशिश करता है लेकिन चुप नहीं हो रहा था। तभी ये पंछी एक कहानी सुनाता है जिसके वजह से बेबी पांडा चुप हो जाता है और फिर मिक डुक को अपने साथ रुकने के लिए कहता है। रात होने का बाद सभी नदी का पास में रुकता है और एक जन्नस नाम का एक भेड़िया जंगल से काफी डरता है और उसको जंगल से एक डरावना साउंड सुनाई देता है जिसके वजह से वो पैरालाइज हो जाता है। और जन्नस डरावना साउंड से पूछता है, तुम कौन हो? तभी जन्नस देखता है कि एक पेड़ के पीछे से चमकता हुआ एक भेड़िया बाहर निकलता है और वो भेड़िया कहता है कि मैं तुम्हारे अंदर का डर हूँ जिसके वजह से तुम बार बार पैरालाइज हो जाते हो। और जन्नस कहता है कि मैं तुम्हारे वजह से बहुत परेशान हूँ, तुम तो मेरा दिमाग का एक कल्पना हो। और चमकता हुआ भेड़िया कहता है, मैं असल में हूँ और मैं तुम्हारा अंदर का डर हूँ और मैं तुमको कभी छोड़ के नहीं जाऊंगा।
जन्नस उधर से डर के भाग जाता है और वही मीक और सभी साथी सो रहा होता है। तभी मीक एक डरावना सपना देखकर चिल्लाते चिल्लाते उठ जाता है और मीक ऑस्कर से कहता है, मैं एक डरावना सपना देखा हूँ, मेरा बात पे भरोसा करो, मैंने देखा है तुम मेरे बेटे हो। और वो एक खतरनाक सपना था। और फिर मीक और ऑस्कर बोट के अंदर जा रहा होता है। मीक डॉग से कहता है कि बेबी पंडा का ध्यान रखने के लिए। और तभी जनस भागकर मीक के पास आता है, लेकिन डर के मारे पैरालाइज हो जाता है। मिक कहता है, तुम्हें क्या हुआ? जनस कहता है, मैं हर एक चीज से डरता हूँ, जिस वजह से मैं पैरालाइज हो जाता हूँ। दोस्तों, वीडियो का आगे का जानकारी पाने के लिए कमेंट बॉक्स में भाग थ्री का लिंक दिया हुआ है, आप लोग चाहे तो जाकर देख सकते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद।